नमस्कार दोस्तों, Amazing Facts में आपका स्वागत है दोस्तों मार्च 2015 में भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंडर मोदी रक्षा समझोते के लिए सेसल्स गए थे लेकिन ज्यादतर लोग सेसल्स देश के बारे में बहुत ही कम जानते हैं तो आज मैं बताने वाला हूँ सेसल्स के बारे में कुछ ऐसी बातें जो शायद आप नहीं जानतें दोस्तों सेसल्स भारत महसागर में इस्थित एक छोटा सा बहुत ही कुपसूरत देश है जो कुल 115 आइलेंड को लेकर बना है ये देश भारत सागर में इस्थित होने के बावजूद अफरीका महादीप में आता है दोस्तों सेसल्स का समुद्र तर्ट प्राइवेट आइलेंड, रिशॉर्ट्स, होटेल्स और रहन सहन दुनिया के किसी भी आदमी को अपने और आकरसित कर सकता है दोस्तों इंग्लेंड का राजा प्रिंस विलियम अपना हनीमून सेसल्स में मनाने गए थे इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि सेसल्स कितना खुबसूरत हो सकता है इसके लाव वे हर साल काफी सारे हॉलिवडी स्टार यहां के प्राइवेट आइलेंडों में अपनी छुट्टी अकटाने जाते हैं दोस्तों आबादी के लिहास सेसल्स बहुत ही एक छोटा देश है और यहां की आबादी सिर्फ 94,000 है जो के भारत के एक सिर्फ तालूका के बरावर है और इसे दुनिया के सबसे छोटे देशों में से एक माना जाता है सेसल्स में जब एक सर्वे करवाया गया तो यहां की ज्यादतर महिलाओ का यह मानना था कि अगर कोई पती अपने पतनी को पीटता है तो यह प्यार करने की निसानी है एक बात हैरान करने वाली है कि इस छोटे से देश का अपना अलग एक सैनिक बल है सेसल्स में ज्यादातर खेती नहीं होती है इसलिए ये पूरा देश बाहर देशों से लाया गया नाच के उपर काफी निर्भर है 1970 से पहले सेसल्स में एक भी आदमी नहीं रहता था और 1970 में पहली बार फ्रांस के लोगों ने यहाँ पे आकर रहना आरम करा दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे भारी केचवा सेसल्स के समुद्रतेट में पाया जाता है जो यहाँ पे काफी सारे टूरिस्ट को आकरसित करता है यहाँ पे एक वी ऐसा मच्छर नहीं है जो मेलरिया रोग को बाहन करता हो सेसल्स के प्राइवेट आईलेंड और समुद्रतेटों में टूरिस्टों का आधानंगा होकर घूमना बहुत ही एक आम बात है और यहाँ के काफी सारे आईलेंडों में कभी कभी टूरिस्ट पूरा ही नगन हो जाते है लेकिन यहां के सरकार के तरफ से पबलिक आईलेंडों में पूरी तरह से नंगे होने के उपर प्रतिवन्द लगा दिया गया है सेसल्स को वहती एक सुरक्सित देश माना जाता है सेसल्स में दुनिया का सबसे सक्त अकरोट पाया जाता है जिसे कोकोदे मेर कहा जाता है सेसल्स का रहन सहन इतना अच्छा है कि ये पूरी तरह से ईरोप के देश जैसा दिखता है सेसल्स का आदमी प्रती इंकम लगवग भारत का चार गुना है और यहां का एक रुपिया भारत का लगवग पौने पांच रुबै होता है आवादी के लिहास से सेसल्स का राजदानी विक्टोरिया दुनिया के सबसे छोटे शहरों में से एक है सेसल्स के लगवग 90% लोग इसाय धर्म का पालन करते हैं यहां के ज़्यादतर लोग इंगलिश, फ्रेंच और क्रियोल वहाशा में बात करते हैं एक बात काफी चोकाने वाली है कि यह देश एरोपिया देश जैसे होने के बावजूद यहां के ज़्यादतर लोग मचली और चावल खाते हैं और आदमी प्रती मचली खाने में सेसल्स दुनिया में पहले नमबर पे आता है तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करें और अगर अच्छा नहीं लगा तो नीचे कॉमेंट वक्स पर लिख कर बताएं क्यों अच्छा नहीं लगा?